सुप्रभात बच्चों, आज के वीडियो क्लास में आपका स्वागत है। ये वीडियो है क्लास टू के लिए और विषय व्याकरण। तो व्याकरण में आज हम चैप्टर थ्री पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है शब्द और वाक्य। तो इसमें पढ़ना है कि शब्द किसे कहते हैं और वाक्य किसे कहते हैं, यानी शब्द का निर्माण कैसे होता है और वाक्य का निर्माण कैसे होता है। तो इसमें कुछ उदाहरण के माध्यम से बताया गया है, जिसमें है यह क्या है। तो चित्र को देखकर ये एक प्रश्न है कि यह क्या है, तो यह नल है। तो नौ और लौ के मेल से नल बना है। तो नल एक शब्द है जो दो दो अक्षर के मेल से बना है, नौ और लौ के मेल से। यानी नौ और लौ को जब हम मिलाते हैं तो क्या बनता है, नल। तो इसमें दो वर्णों का मेल हुआ है। इसके बाद है कि यह क्या है, तो यह चित्र किसका है, कमल का। तो यह जो है कमल है, क म और ल के मेल से कमल बना है। तो कमल में जो है तीन अक्षर आए हैं, क म और ल। तो इसमें तीन वर्णों का मेल हुआ है। तो यानी वर्ण कहते हैं अक्षर को, यानी तीन अक्षरों का मेल हुआ है या तीन वर्णों का मेल हुआ है। इसके बाद का ये चित्र है कि यह क्या है, तो यह जो है कटहल है और कटहल में जो है क, ट, ह और ल के मेल से कटहल बना है। तो यानी कटहल में जो है चार वर्ण है, यानी इसमें चार वर्णों के मेल से कटहल शब्द का निर्माण हुआ है। तो अर्थात वर्णों के मेल का जब कुछ अर्थ निकलता है तब वह शब्द कहलाता है। तो बच्चों, जब वर्ण का मेल, जब जब हम वर्णों का मेल करते हैं यानी अक्षरों का मेल करते हैं और उसका कुछ न कुछ जब अर्थ निकलता है तब वह क्या कहलाता है, शब्द कहलाता है। तो दो वर्णों के मेल से बने कुछ शब्द। तो यहाँ पे उदाहरण के लिए जैसे दिया गया है कि दो अक्षर के मेल से कैसे शब्द का निर्माण होता है। तो ये क्या है, बस है। तो बस में दो अक्षर का मेल हुआ है, ब और सो। तो बस शब्द में दो अक्षर है। इसी प्रकार दो अक्षर वाले शब्द है घर, फल, रथ। तो ये सभी शब्दों में दो अक्षरों का मेल हुआ है, यानी दो वर्णों का मेल हुआ है। इसके बाद है तीन वर्णों के मेल से बने कुछ शब्द। तो इसमें तीन अक्षर के मेल से बनने वाले शब्द है, जिसमें है म, ट, छोटी र, यानी मटर, बत्तख, मगर, सड़क। तो ये सभी शब्द में तीन तीन वर्णों का मेल हुआ है। इसके बाद है चार वर्णों के मेल से बने कुछ शब्द, यानी इन सभी शब्द में, यानी ये सभी शब्द जो दिए गए हैं इसमें सब में चार अक्षर का मेल हुआ है। जैसे कि अजगर में ओ, जो, गो, रो, इसमें चार अक्षर है। इसी प्रकार बरगद, अचकन, बर्तन इत्यादि शब्दों में चार अक्षरों का मेल हुआ है। तो कुछ शब्दों में व्यंजन वर्णों के साथ मात्राएं भी लगी होती हैं, अर्थात ये मात्रा सहित शब्द होते हैं। यानी कुछ शब्द ऐसे होते हैं बच्चों जिसमें व्यंजन वर्णों के साथ मात्रा का भी प्रयोग किया हुआ रहता है, यानी मात्राएँ भी लगी होती हैं। तो इसको जो है मात्रा सहित शब्द कहते हैं। जैसे कि नाव में नौ आकर ना, वो नाव तो इसमें नौ जो है एक व्यंजन है और व्यंजन के साथ आ की मात्रा का प्रयोग किया गया है। तो उसी प्रकार सौ में हर्ष ई की मात्रा का प्रयोग, मछली में लौ में दीर्घ ई की मात्रा का प्रयोग और धनुष में नौ में हर्ष उ की मात्रा का प्रयोग किया गया है। तो ये सभी शब्द है जो एक व्यंजन है और व्यंजन में मात्रा का प्रयोग किया गया है, जिसमें आ की मात्रा, हर्ष ई की मात्रा, दीर्घ ई की मात्रा और हर्ष उ की मात्रा का प्रयोग किया गया है। तो इसी प्रकार चूहा, मृग, सेब, सैनिक ये सभी शब्द है जिसमें मात्रा का प्रयोग किया गया है, जिसमें चूहा में चौ में दीर्घ उ की मात्रा का प्रयोग, हो में आ की मात्रा का प्रयोग किया गया है। मृग में मौ की मौ में री की मात्रा का प्रयोग, सेब में सौ में ए की मात्रा का प्रयोग और सैनिक में सौ में ऐ की मात्रा और नौ में हर्ष ई की मात्रा का प्रयोग किया गया है। तो इसी प्रकार तोता, तौलिया, शंख, लहंगा इत्यादि शब्दों में भी जैसे इसमें ओ की मात्रा का प्रयोग, औ की मात्रा, अनुस्वार की मात्रा और चंद्र बिंदु की मात्रा का प्रयोग किया गया है। तो आपने देखा कि सभी इसमें एक एक उदाहरण दिया गया जिसमें सभी व्यंजन में जो है उसकी मात्राओं का प्रयोग किया गया है। तो कुछ शब्द स्वर और व्यंजन के मेल से बने होते हैं, जैसे अचकन, आम, इमली, ईख। तो इसमें जो है स्वर भी आया है और व्यंजन भी आया है, यानी ये सभी ऐसे शब्द हैं जिसमें स्वर और व्यंजन दोनों का मेल हुआ है। जैसे कि अचकन में अ एक स्वर है, च, क, न, ये तीन जो है ये व्यंजन है। उसी प्रकार आम में आ एक स्वर है और म एक व्यंजन है, तो इसमें जो है स्वर और व्यंजन का मेल हुआ है। ठीक उसी प्रकार उल्लू, उदविलाव, एक तारा, एक तारा, औरत, बच्चा, मच्छर, सर्प, ट्रक इत्यादि ऐसे शब्द हैं जिसमें जो है तो आपने जिसमें यहाँ देखा इसमें कि उल्लू में, उदबिलाव में, एक तारा और औरत, इसमें जो है ये स्वर का ही प्रयोग किया गया है और व्यंजन का भी प्रयोग किया गया, यानी स्वर और व्यंजन के मेल से बनने वाले शब्द हैं। इसके बाद है कुछ शब्दों में संयुक्ताक्षर भी आते हैं। तो संयुक्ताक्षर का मतलब है कि जिसमें संयुक्त अक्षर हो, यानी जुड़ा हुआ अक्षर हो। तो जैसे कि बच्चा, मच्छर, सर्प, ट्रक, ये सभी जो है ऐसे शब्द है जिसमें अक्षर जुड़े हुए हैं। जैसे कि बच्चा में चौ में चौ जुड़ा हुआ है, यानी चौ चौ संयुक्त है, मच्छर में चौ छो संयुक्त है, सर्प में रो प संयुक्त है, यानी आधा रो है और प जुड़ा हुआ है, और ट्रक में भी रो का ये प्रयोग किया गया है, यानी रो पदेन की मात्रा है। तो ये सभी जो है संयुक्ताक्षर है जिसमें अक्षर जुड़े हुए हैं।
तो इसके बाद है कि ध्यान दीजिए कि कुछ शब्द एक वर्ण के भी होते हैं, यानी कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो एक वर्ण के ही होते हैं और उनका अर्थ निकलता है। तो आ, जा, नौ, है, था इत्यादि ऐसे ही शब्द हैं। तो आ का मतलब होता है आना, जा का मतलब जाना, नौ का मतलब नहीं, है एक क्रिया है और था भी एक क्रिया है। है से पता चल रहा है कि ये जो है वर्तमान समय का है और था का मतलब यानी बीते हुए समय का। तो कुछ शब्द केवल स्वरों के मेल से बने होते हैं। तो कुछ शब्द ऐसे भी होते हैं जो केवल स्वरों के मेल से बने होते हैं, जैसे आओ, आई, तो ये सभी, या इसी प्रकार आइए, तो ये सभी शब्द में जो है केवल स्वर का ही प्रयोग किया गया और केवल स्वर के मेल से ही बनने वाले ये शब्द हैं। अब इसके बाद है, यानी आपने शब्द के बारे में पढ़ा, अब इसके बाद है वाक्य। तो जब शब्दों का मेल होता है तब वाक्य बनता है। तो बच्चों इसमें याद रखना है कि जब वर्ण का मेल होता है तो शब्द बनते हैं और शब्दों का जब मेल होता है तो वह वाक्य बनता है। तो आइए वाक्यों के बारे में जानें। तो इसमें कुछ उदाहरण दिया गया है, जैसे कि बिल्ली भागी, तो इसमें दो शब्दों का मेल हुआ है, बिल्ली एक शब्द है और भागी एक शब्द है, यानी यहाँ पे दो शब्द है और जिससे एक वाक्य का निर्माण हुआ है। तो इसके बाद है कि मछलियां तैरती हैं, इसमें तीन शब्दों का मेल हुआ है। खरगोश गाजर खाता है, इसमें चार शब्दों का मेल हुआ है। और आसमान में बादल छाए हैं, तो इसमें पांच शब्द का मेल हुआ, आसमान में बादल छाए और हैं, तो इसमें कुल पांच शब्द हैं, तो इसमें पांच शब्दों का मेल हुआ है। इसके बाद है, ध्यान दीजिए कि शब्दों के मेल का कुछ अर्थ निकले तभी वह वाक्य कहलाता है। तो बच्चों शब्दों का जब हम मेल करते हैं अगर उसका अर्थ निकलेगा तभी वह वाक्य कहलाता है। जैसे मैं मंदिर बजा घंटा, तो इसका अर्थ नहीं निकल रहा है तो ये गलत है, यानी इसको हम वाक्य नहीं कह सकते हैं। तो दूसरा में यही शब्द को लेकर के हम इसको क्रमबद्ध तरीके से ये सजाते हैं कि जैसे पहले विषय लेते हैं यानी मंदिर में, उसके बाद है घंटा बजा, यानी लास्ट में क्रिया का प्रयोग करते हैं। तो इसका अर्थ निकल रहा है कि मंदिर में क्या बजा, तो मंदिर में घंटा बजा, तो ये एक इसका अर्थ निकल रहा है, तो ये एक वाक्य है। इसका अर्थ नहीं निकल रहा है तो इसको हम वाक्य नहीं कह सकते हैं। तो ठीक इसी प्रकार शब्द में भी होता है कि जैसे अगर हम शब्द में कोई तीन अक्षर वाले लेते हैं, जैसे कि हो, मो, लो, तो इसका अर्थ नहीं निकल रहा है और इसी अक्षर को जब हम सही तरीके से करते हैं, जैसे कि म, हो, ल। तो इसी को जब हम पहले म लेते हैं, उसके बाद हो और ल तो ये एक महल होता है तो महल का अर्थ निकल रहा है तो इसको हम वाक्य कहेंगे और ये गलत है तो इसका अर्थ नहीं निकल रहा है तो इसको वाक्य, ये सॉरी, शब्द नहीं कहा जा सकता। तो शब्द में भी यही होता है कि जब हम वर्ण का सही मेल करते हैं और उसका अगर अर्थ निकलता है तो शब्द कहलाता है, और अगर अर्थ नहीं निकलता है तो उसको हम शब्द नहीं कह सकते हैं, यानी ये गलत है। तो इसी प्रकार वाक्य में भी होता है कि जब वाक्य का अर्थ निकलता है, यानी शब्द का जब सही मेल होता है तब उसे हम वाक्य कहते हैं, और जब शब्द का सही मेल नहीं होता है, उसका अर्थ नहीं निकलता है तो वाक्य नहीं कहलाता है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।